प्रश्न संख्या तेईस, खाली स्थानों को भरें। इसमें देखिए जो खाली स्थान है उसको भरना है, तो यहाँ पे हम देखिए पहले ही भर दिए हैं, ठीक है। तो यहाँ पे क्या है, तेरह है, देखिए दो बटा तेरह जोड़ चार बटा तेरह, यानी भिन्न वाला जोड़ है, लेकिन हर में क्या है, बराबर है। यहाँ भी तेरह है, यहाँ इसमें भी हर क्या है, तेरह है, तो तेरह तेरह का लघुत्तम तेरह ही हो जाएगा, ठीक है। लघुत्तम लेकर के ही हम भिन्न का जोड़ हल करते हैं, तो तेरह तेरह का लघुत्तम क्या हो जाएगा, तेरह, ठीक है। तो जब हर बराबर रहे तो बस ऊपर वाले को जोड़ देंगे, ऊपर में जो भी अंश है, तो चार और दो छः, यानी छः बटा तेरह हो जाएगा इसका उत्तर। उसी तरह यहाँ पे सात हर है दोनों का, तो सात लघुत्तम हो जाएगा और ऊपर में जो भी है उसको जोड़ देंगे, दो एक तीन। यहाँ भी देखिए हर तीनों का बराबर है तो नौ हो जाएगा लघुत्तम, तो नौ लिखेंगे हर में, और ऊपर में जो भी है पाँच दो सात एक आठ, आठ बटा नौ हो जाएगा इसका उत्तर। यहाँ पे देखिए घटाव आ गया, तो ग्यारह ग्यारह दोनों में हर क्या है, बराबर है, तो ग्यारह लघुत्तम हो जाएगा और घटा देंगे, सात में से तीन गया चार। तो जब भी हर देखिए समान रहे उसको जोड़ना रहे तो बहुत ही आसान है, बस ऊपर में जो भी है उसको जोड़ करके और जो हर है उसी को लिख देना है। अड़ा में उनतीस है हर, तो उनतीस ही लिखेंगे यहाँ पे। देखिए यहाँ पे क्या लिखेंगे, उनतीस बटा में यानी हर में आठ में से एक गया सात, यहाँ पे क्या हो जाएगा, सात बटा उनतीस हो जाएगा इसका उत्तर। यहाँ पे देखिए तेरह तेरह तेरह, तीनों में तेरह है तो तेरह ही हो जाएगा इसका लघुत्तम, बटा में हर में हो जाएगा। और ऊपर में देखिए पाँच जोड़ चार जोड़ माइनस दो, तीनों को ऐसे ही लिख देंगे, जो भी चिन्ह है पाँच जोड़ चार, यहाँ पे देखिए घटाव का चिन्ह है तो हम यहाँ पे घटाव का चिन्ह दे देंगे, तो पाँच जोड़ चार घटाओ दो, तो पहले जोड़ते हैं उसके बाद घटाते हैं, तो पाँच चार नौ, पहले जोड़ होता है उसके बाद घटाओ, तो पाँच चार नौ, नौ में से दो गया तो सात, यानी सात बटा तेरह इसका उत्तर होगा। तो पहले जोड़ेंगे पाँच चार नौ, नौ में से दो घटाएंगे तो सात आएगा, सात बटा तेरह इसका उत्तर। प्रश्न संख्या चौबीस, खाली स्थानों को अगर बायां तरफ वाला संख्या बड़ा है तो इस तरह इसको हम डाल करेंगे, अगर दायां तरफ वाला संख्या बड़ा है तो इसको डालेंगे, ठीक है। तो इसमें देखिए पाँच बटा आठ, दो बटा आठ, पाँच बटा आठ है, दो बटा आठ है, तो इसको इस तरह समझना है, पाँच का आठ भाग, दो का आठ भाग, तो कौन ज़्यादा बड़ा टुकड़ा होगा, पाँच का आठ भाग, पाँच बटा आठ बड़ा होगा। या इस तरह देखिए पाँच रोटी का आठ टुकड़ा करना है, दो रोटी दो रोटी का आठ टुकड़ा करना है, तो कौन सा बड़ा टुकड़ा होगा, पाँच रोटी का आठ टुकड़ा, ठीक है। तो पाँच रोटी का आठ टुकड़ा बड़ा होगा दो रोटी का आठ टुकड़ा से, कौन टुकड़ा बड़ा होगा, ये वाला, पाँच रोटी का आठ टुकड़ा वाला।
या इस तरह समझिए, पांच रोटी को आठ आदमी में खिलाना है, दो रोटी को आठ आदमी में खिलाना है, तो किसका ज़्यादा पेट भरेगा, पांच रोटी को आठ आदमी में, ठीक है, तो ये हो जाएगा बड़ा। अब इसमें देखिए, इसमें भी उसी तरह नौ का तैतालीस भाग, चौदह का तैतालीस भाग, तो चौदह का तैतालीस भाग बड़ा होगा, क्योंकि देखिए नौ नौ रोटी का तैतालीस भाग और चौदह रोटी का तैतालीस भाग, तो कौन सा टुकड़ा बड़ा होगा, चौदह बटा तैतालीस वाला, तो ये बड़ा होगा, यानी नौ बटा तैतालीस से चौदह बटा तैतालीस बड़ा है। इसमें सात बटा तेरह, छः बटा तेरह, तो इसमें देखिए सात बटा तेरह बड़ा होगा। सात बटा पंद्रह, सात बटा तेरह, यहाँ पे सात रोटी का पंद्रह भाग, सात रोटी का तेरह भाग, तो कौन सा भाग बड़ा होगा, ये वाला सात बटा तेरह वाला, तो सात बटा तेरह यहाँ पे बड़ा होगा सात बटा पंद्रह से। तो इसमें जब देखिए हर बराबर रहे तो अंश में जो बड़ा है उसी को बड़ा कर देंगे। जैसे अंश यहाँ पे हर क्या है, बराबर है, तो अंश में जो बड़ा है देखिए पाँच बड़ा है तो उसी तरफ बड़ा वाला करें, बड़ा का निशान देंगे, ठीक है। जिधर बड़ा रहता है उसी तरफ इसका मुंह रहता है। इसमें यहाँ भी हर बराबर है तो चौदह देखिए बड़ा है नौ से, तो इस तरफ करेंगे। यहाँ भी हर बड़ा है तो सात बड़ा है छः से, तो इसी तरफ करेंगे। यहाँ पे देखिए अंश बड़ा है, तो जब अंश बड़ा रहे तो हर में जो छोटा होगा, जैसे पंद्रह से छोटा है तेरह, तो उसी तरफ हम इसको करेंगे। इसमें उल्टा होता है, जब अंश बराबर रहे तो हर में देखना है कौन छोटा है, तो उसी तरफ हम ये वाला निशान करेंगे, यानी सात बटा तेरह बड़ा है सात बटा पंद्रह से, ठीक है। खाली स्थानों को भरें। घन को घन को किनारे होते हैं, पूछ रहे हैं यहाँ पे भरना है कितना किनारे होते हैं घन। तो घन देखिए क्या होता है, घन इसको कहेंगे हम, चारों तरफ देखिए इसका बराबर होता है भुजा। तो किनारा, किनारा मतलब देखिए ये जो होता है किनारा, तो एक किनारा, दो किनारा, तीन किनारा और चार किनारा, ठीक है। इसको कोना कहेंगे, जो कोना होता है उसको कोना शीर्ष कहेंगे, ठीक है। शीर्ष किसको कहते हैं, जो कोना को। तो यहाँ पे किनारा पूछ रहा है, यानी इसको देखिए एक, ये जो यहाँ से यहाँ तक है एक किनारा हुआ, दो, तीन, चार, चार किनारा इधर, चार किनारा इधर, देखिए एक, दो, तीन, चार, आठ किनारा हो गया। अब देखिए दो किनारा इधर, नौ, दस, ये दोनों तो हम पहले गिन चुके हैं, तो यहाँ पे नौ, दस और फिर इधर ग्यारह, बारह, तो हम यहाँ पे कितना भरेंगे, घन को बारह किनारे होते हैं, ठीक है।
और इसको देखिए सतह बोलते हैं, जो ऊपर में जो सतह है जो दिख रहा है उसको सतह बोलेंगे यानी फलक, ठीक है। और इसको किनारा जो कोना है उसको शीर्ष बोलेंगे। तो शंकु को, तो शंकु देखिए इस तरह का होता है, ठीक है, शंकु इस तरह का होता है। तो पूछ रहा है शंकु को शीर्ष, शीर्ष मतलब कोना, तो देखिए एक ही कोना होता है शंकु में, ये कोना हुआ जहाँ पे मिल रहा है देखिए दो किनारा, तो यहाँ पे एक भरेंगे हम। शंकु को एक शीर्ष होते हैं। प्रत्येक आकृति में त्रिभुजों की संख्या लिखें। प्रश्न 26 में प्रत्येक आकृति में त्रिभुजों की संख्या लिखना है, ठीक है। तो इसमें कितना त्रिभुज है, देखिए एक छोटा वाला हो गया ये वाला त्रिभुज, मतलब तीन भुजा से मिलकर बना हो, तो देखिए एक भुजा, दो भुजा, तीन भुजा, तो एक त्रिभुज हो गया। फिर ये भी दो त्रिभुज, फिर तीन त्रिभुज, चार त्रिभुज, ठीक है, चार त्रिभुज हुआ। और एक बड़ा वाला पांच त्रिभुज, तो हम यहाँ पे पांच भरेंगे, यानी इसमें त्रिभुजों की संख्या कितना है, पांच है। इसमें भी त्रिभुज पूछ रहा है, तो देखिए एक त्रिभुज, दो, तीन, चार, और एक यहाँ से यहाँ तक देखिए ये पाँच, एक छः, एक सात, एक आठ, इसमें आठ त्रिभुज है, ठीक है। फिर से गिनेंगे, एक, दो, तीन, चार, और एक देखिए यहाँ से लेके यहाँ से यहाँ तक पाँच, फिर यहाँ से लेके यहाँ से यहाँ तक छः, और फिर ये देखिए सात, और फिर ये वाला आठ, यानी आठ त्रिभुज है इसमें। तो प्रश्न संख्या 26 में बस त्रिभुज को गिन करके लिख देना है। प्रश्न संख्या 27, प्रत्येक आकृति का परिमाप ज्ञात करें। तो परिमाप मतलब ये जो बाउंड्री है इसका, यानी बाहर का लंबाई, उसको परिमाप कहते हैं। बाउंड्री का लंबाई को परिमाप कहते हैं। तो देखिए बस जोड़ देंगे, चार तीन सात, सात चार ग्यारह, ग्यारह तीन, तो का का उत्तर हो जाएगा। तो बस परिमाप जब भी पूछे तो बाउंड्री जो है, बाउंड्री का जो लंबाई है उसको चारों तरफ से जोड़ देना है। तो चार तीन सात, सात चार ग्यारह, ग्यारह तीन चौदह, तो इसका चौदह सेंटीमीटर हो गया परिमाप। देखिए सबको जोड़ देना है। और इसका छः तीन नौ, नौ चार तेरह, तेरह पाँच अठारह, यानी अठारह सेंटीमीटर हो गया इसका परिमाप। यानी बाहर का जो भी बाउंड्री है उसका लंबाई का जोड़ को क्या कहते हैं, परिमाप, ठीक है।
तो प्रश्न संख्या 27 का क में देखिए प्रत्येक आकृति का परिमाप, तो क में बस जोड़ देंगे इसका, तो चार जोड़, देखिए हम यहाँ शुरू कर रहे हैं, चार जोड़ तीन जोड़ फिर चार जोड़ तीन, सब सेंटीमीटर में है तो हम यहाँ पे सेंटीमीटर लिख देते हैं, ठीक है। तो बराबर चार तीन सात, सात चार ग्यारह, ग्यारह तीन चौदह सेंटीमीटर। तो परिमाप कितना आ गया बस इसमें क में चौदह सेंटीमीटर, तो इसका उत्तर कितना होगा चौदह सेंटीमीटर, ठीक है। अब देखिए ख में, तो ख में है सबको जोड़ेंगे पाँच जोड़ चार जोड़ तीन जोड़ छः सेंटीमीटर, सब सेंटीमीटर में है इसलिए हम कोष्टक में देकर इधर सेंटीमीटर लिख दिए हैं यानी सब सेंटीमीटर में है। तो इसको जोड़ देंगे पाँच चार नौ, नौ तीन बारह, बारह छः अठारह, तो इसका परिमाप कितना हो गया अठारह सेंटीमीटर ख का, ठीक है। तो क का उत्तर हो गया चौदह सेंटीमीटर परिमाप और ख में हो गया अठारह सेंटीमीटर।